रंगीन शोभाकारी मछलियों यानी एक्वेरियम फिशेस के बढ़ते बाजार को देखते हुए इनकी प्रजनन, पालन और व्यवसाय की तकनीकें मछली पालकों तक पहुंचाई जा रही हैं। एक्वेरियम में पालने के लिए रंगीन मछलियों की उपयुक्त प्रजातियों को पहचान कर उनकी प्रजनन, रखरखाव तथा स्वास्थ्य प्रबंधन की विभिन्न वैज्ञानिक विधियां विकसित की गई हैं। घर के पिछवाड़े कम खर्च में इसकी एक छोटी यूनिट लगाकर किसान या मछली पालक बड़ी आसानी से अतिरिक्त आमदनी प्राप्त कर सकते हैं। ये कार्य परिवार की महिलाएं भी कर सकती हैं, इसलिए बड़ी संख्या में महिलाएं इसका प्रशिक्षण प्राप्त कर रही हैं।
ये जो है ये बाहर कंट्री से आया है नाइनटीन सेवेंटी टू में। पिछले दस साल में हम लोग इसको काफ़ी इंपॉर्टेंस दे रहे हैं। देखिए ये मछली का बहुत सारे एडवांटेज है। देखिए मुंडी छूटा है, तला में अपने आप ब्रीडिंग करता है ये, और साल में दो बार ब्रीडिंग करता है। और एक साल में फीमेल जो है इसका ये करीब करीब एक के जी पहुंच जाता है, और मेल जो है उसका छः सौ ग्राम सात सौ ग्राम होता है। और ये हर किस्म का फीड खाता है।
सीफा द्वारा मछली पालकों को वैज्ञानिक बीज उत्पादन का व्यावहारिक प्रशिक्षण प्रदान किया जाता है।
आई सी ए आर सीफा के द्वारा ओर्नामेंटल मछलियों की भी ट्रेनिंग दी जाती है।
मत्स्य बीज उत्पादन।
साथ ही यहाँ पर आपको ट्रेनिंग के साथ साथ मछलियाँ भी, जीरा आदि भी आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। उसके साथ साथ आप अगर सजावटी मछली का व्यापार छोटे स्तर पर घर में या फिर बड़े स्तर पर खेतों में या अन्य जगहों पर भी करना चाहते हैं तो भी आप कर सकेंगे। और ट्रेनिंग की सारी डिटेल्स मैंने इससे पहले वाले वीडियो में भी मैंने डाली है। अब मछली पालन को लेकर कई videos अब आपको इस चैनल पर अभी तक देखने को मिल गई होगी। अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में जाएं, मछली पालन के सारे वीडियो के वाला जो लिंक मैं डाल रहा हूं उसमें आपको सारे वीडियो देखने को मिलेंगे। मछली पालन बिजनेस को लेकर और भी सभी जानकारी को आगे भी देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन दबा लें ताकि इस तरह के videos आपका पहले कभी आगे ना छूटे। तो बने रहिए हमारे साथ, आगे भी हम फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। आप सभी अपना अपने परिवार का ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत, जय किसान, जय जवान।